डियर व्यूअर्स, बिहार शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा के ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, मैं प्रतिदिन एक प्रैक्टिस सेट लाता हूँ और इनमें वैसे ही प्रश्नों का संकलन करता हूँ जो एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है या पिछले एग्जाम में, बीपीएससी के पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं या बीपीएससी के फेवरेट टॉपिक से जो एमसीक्यू बनता है उसे हम यहाँ पे रखते हैं और उसका डिटेल्ड एनालिसिस करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों को वीडियो शेयर करना ना भूलें। चलिए प्रारंभ करते हैं। किस समिति को अस्थायी मितव्ययता समिति भी कहा जाता है? लोक लेखा समिति, संयुक्त प्रवर समिति, नियम समिति या फिर प्राकलन समिति। तो आपका सही आंसर होगा प्राकलन समिति। संसद में अन्य सभी ऐसे देखिए, संसद में क्या होता है, जितने भी सांसद होते हैं वह नीति निर्धारण या फिर जो कानून बनाने का कार्य करते हैं, लेकिन इसके अलावा भी देश को, विधायिका को चलाने के लिए अन्य कई सारे कार्य होते हैं, उनके लिए समितियां बनाई जाती है। तो जैसे प्राकलन समिति हो गया, लोक लेखा समिति हो गया, सार्वजनिक उपक्रम समिति हो गया, ये सारे समिति कुछ विशेष उद्देश्यों के लिए बनाए गए हैं। तो इससे प्रश्न अक्सर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि किसे हम अस्थायी मितव्ययता समिति कहते हैं। अस्थायी मितव्ययता समिति प्राकलन समिति को कहते हैं। आइए डिटेल से देखते हैं। तो प्राकलन समिति जो है वह संसद की सबसे बड़ी समिति है, यानी इसके सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है और कितना है, थर्टी सदस्य होते हैं टोटल। और इसके जितने भी सदस्य होते हैं वह लोकसभा से ही चुने जाते हैं। लोकसभा के थर्टी सदस्यों को मिलाकर के एक प्राकलन समिति बनाया जाता है। और पहली बार प्राकलन समिति का गठन 1950 ईस्वी में किया गया था और उस समय को जो वित्त मंत्री थे जिनका नाम था जॉन मथाई, उनकी ही सिफारिश पर इस समिति का गठन किया गया था। प्राकलन समिति के जो सदस्य होते हैं, जो अध्यक्ष होते हैं, वह सत्ताधारी दल के सदस्यों में से ही होता है। यह ऐसा प्रथा चल गया है कि प्राकलन समिति का जो सदस्य होगा, जो अध्यक्ष सॉरी जो अध्यक्ष होगा वह सत्ताधारी दल के सदस्यों में से ही एक होगा। अगला है, निम्नलिखित में से वह समिति कौन सी है जिसमें राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता है? अभी तुरंत ही मैंने बताया कि प्राकलन समिति में सारे के सारे सदस्य किसके होते हैं? लोकसभा के होते हैं। कितने सदस्य होते हैं? तीस सदस्य होते हैं। तो यहाँ पे यह वही प्राकलन समिति ही आपका आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं, भारत में न्यायपालिका का स्वरूप कैसा है? विकेंद्रीकृत, एकीकृत, सामूहिक या फिर व्यवहारिक।
तो इसका सही आंसर होगा एकीकृत। भारत में न्यायपालिका का जो स्वरूप है वह इंटीग्रेटेड है। देखते हैं डिटेल से। न्यायपालिका की संरचना के बारे में यहाँ पे डिटेल से दिया गया हुआ है। आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। सबसे पहला जो है वो भारत का सर्वोच्च न्यायालय है और उसके कार्य दिया गया है। उसके बाद उच्च न्यायालय है, उसके कार्य को दिखाया गया है। फिर जिला अदालत है, उसके कार्य को दिखाया गया है और फिर अधीनस्थ न्यायालय है उसके नीचे। तो ये सारे इसके कार्यों को भी आप देख लीजिएगा कि इसका कौन सा कार्य है। यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो भारत में जो है न्यायपालिका की व्यवस्था वह एकीकृत न्यायपालिका की व्यवस्था है। अगले प्रश्न को देखिए, भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव दिया था खुसरो समिति, विजय केलकर समिति, अशोक समिति या फिर इनमें से कोई नहीं। हाँ, ये इस तरह के प्रश्न भी इम्पोर्टेंट होते हैं। जो भी वित्तीय समिति बनाए गए हैं हाल के दिनों में या पहले जो इम्पोर्टेंट वित्तीय समितियाँ बनाई गई हैं उससे बीपीएससी अक्सर प्रश्न पूछता है। तो यहाँ पर जो है वह है कि जीएसटी जो आप जान रहे हैं गुड्स एंड सर्विस टैक्स होता है, इसके लिए कौन सी समिति की सिफारिश पर जीएसटी का निर्माण किया गया था? सही आंसर होगा विजय केलकर समिति की सिफारिश पर जीएसटी को लागू करने का सुझाव दिया गया था। अब देखते हैं जीएसटी के बारे में। जीएसटी कब से लागू हुआ था? 1 जुलाई 2017 से भारत में लागू हुआ था। कुछ अन्य महत्वपूर्ण पहली पहलू हैं, वह यह है कि जीएसटी सबसे पहले किस देश में लागू किया गया था? तो जीएसटी जो है सबसे पहले फ्रांस में लागू किया गया था। और भारत में जो जीएसटी लाया गया है वह किस संविधान संशोधन के द्वारा? तो एक सौ एकवां जो संविधान संशोधन है उसके द्वारा। ऐसे आप याद रखिएगा, 101 रुपया का दक्षिणा होता है, दक्षिणा यानी रुपया पैसा से संबंधित है, यानी जीएसटी से संबंधित है। तो 101 में संविधान आपसे डायरेक्ट प्रश्न में पूछा जा सकता है कि 101वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है, तो उसमें जीएसटी ऑप्शन रहेगा, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, वही सही आंसर होगा। कब बना? 1 जुलाई 2017। जीएसटी सबसे पहले किस देश में लागू हुआ? फ्रांस में। उसके बाद भारत में जो जीएसटी है वह किस संविधान संशोधन के द्वारा लागू किया गया? एक सौ एकवां संविधान संशोधन के द्वारा लागू किया गया। इसके बाद जो प्रश्न है वह है कितना स्लैब होता है, टैक्स स्लैब कितना होता है? चार पाँच जो होता है इसका टैक्स स्लैब होता है, जीरो फाइव ट्वेल्व एटीन और ट्वेंटी एट पहले था, अभी शायद इसमें चेंजिंग आया है, आप ज़रा नेट गूगल कर लें। इसके बाद जीएसटी कहाँ के संविधान से हमारे देश में जो लाया गया है वह किस संविधान के प्रारूप पर, सॉरी, किस देश के जीएसटी से संबंधित है हमारा? तो यह कनाडा के मॉडल पर आधारित है जिसे विजय केलकर ने बनाया था। और जीएसटी भारत के किस संविधान, किस अनुच्छेद में आता है? तो जीएसटी की चर्चा जो है वह 279 अनुच्छेद 279 के तहत जीएसटी लागू किया जाता है।
अगला है प्रेरी कहा जाता है। प्रेरी किस चीज़ को कहते हैं हम? पता ही होगा आपको, उत्तर अमेरिका के उष्णकटिबंधीय घास स्थल को, दक्षिण अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल को, दक्षिण अमेरिका के उष्णकटिबंधीय घास स्थल को या फिर उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल को। बस प्रश्नों को घुमाया गया है, ऐसे ही ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। प्रश्न अगर आपको आता भी रहेगा तो ऑप्शन इस तरह से ट्विस्ट किया जाएगा जिसमें आप कंफ्यूज कर जाएं और रॉन्ग आंसर टिक कर लें। सही आंसर होगा उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल को प्रेरी कहा जाता है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जीएसटी परिषद का गठन किया गया था? अभी तुरंत ही मैंने बताया आर्टिकल 279 ए, इसी के तहत जीएसटी परिषद का गठन किया गया था। जीएसटी लागू करने में किनका महत्वपूर्ण योगदान है? विजय केलकर। अगला है दक्षिण अफ्रीका के शीतोष्ण घास के मैदान को क्या कहा जाता है? दक्षिण अफ्रीका का बात हो रहा है, स्टेपी, डाउन्स, वेल्ड्स या कंपोज। सही आंसर होगा वेल्ड्स कहा जाता है। कहाँ के? दक्षिण अफ्रीका के शीतोष्ण घास स्थल को वेल्ड्स कहा जाता है। भारत का जीएसटी किस देश के मॉडल पर आधारित है? देखिए एक बार अगर डिटेल्ड एनालिसिस आप, आप देख रहे हैं कि मैंने एक जीएसटी को डिटेल्ड एनालिसिस में बताया, उससे कितने सारे प्रश्न बन रहे हैं जो प्रीवियस पेपर में पूछे गए हैं। भारत का जीएसटी किस देश के मॉडल पर आधारित है? तो वह कनाडा के मॉडल पर आधारित है। और सबसे पहले जीएसटी किस देश ने लागू किया था? तो सबसे पहले फ्रांस ने लागू किया था। तो यहाँ पे इसका सही आंसर कनाडा होगा। आगे देखिए, श्रीलंका में रहने वाले पिग्मी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? श्रीलंका में जो पिग्मी जनजाति रहती है उसे किस और अन्य नाम से जाना जाता है? रेड इंडियन, वेदा या पेपुआ या फिर पूनन। सभी जनजातियां हैं। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि रेड इंडियन कहाँ की जनजाति है। सही आंसर होगा वेदा। डिटेल देखिए, वेदा श्रीलंका की स्वदेशी अल्पसंख्यक जनजाति है। स्वदेशी यानी वो वहाँ की ओरिजिन है, वह वहीं पे विकसित हुई हैं, पली बढ़ी हैं, वैसी जनजाति कौन सी है? वेदा। और इसका दूसरा नाम क्या है? पिग्मी। कुछ अन्य जनजाति को देख लें और वो हम बिहार में देखेंगे, अपने राज्य में, अपने देश में देखेंगे कुछ प्रमुख जनजातियाँ कौन-कौन सी है। तो सबसे पहले बिहार का अगर बात करें तो उरांव, मुंडा, संथाल, इसमें चेरो, परचिया और असुर को चाहें तो आप छोड़ सकते हैं, लेकिन इन तीन को जरूर याद रखिएगा। उरांव, मुंडा और संथाल, ये तीनों बिहार की जनजातियां हैं।
अगर जम्मू कश्मीर की बात करें तो इसमें भुइयां, बैगा, धारुआ, गारो, हो, उड़ीसा बकरवाल, कोली, ये सारी जनजातियाँ महत्वपूर्ण हैं। तो मुख्यतः कौन कौन से याद रखिएगा मैं वो बताता हूँ। उड़ीसा बकरवाल हो गया आपका, गारो हो गया, हो हो गया और भुइयां हो गया। ये सभी जनजातियाँ कहाँ रहती है? जम्मू कश्मीर में। अगर आगे की बात करें तमिलनाडु की तो इरुलर और बडागा जनजाति, ये दोनों जरूर याद रखिएगा। इरु इरुलर और बडागा जनजाति ये दोनों तमिलनाडु में स्थित है। वैसे याद रखने के लिए सोलोगार और उड़ाली भी याद रखिएगा, लेकिन महत्वपूर्ण कौन सा है? इरुलर और बडागा जनजाति। और कर्नाटक में हक्की पिक्की जनजाति अवश्य याद रखें, इस साल के लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि हाल ही में हक्की पिक्की जनजाति चर्चा में रहा था। कोरगास, कुरुबा और सोलिग। तो हक्की पिक्की, कोरगास, कुरुबा और सोलिगा, ये सभी जनजातियां कर्नाटक से संबंधित हैं। केरल का आप याद रखिएगा इरुलर, इरुलर और कहाँ पे था? तमिलनाडु में। तो ये दोनों ही जगह पे जनजातियां हैं। बहुत सारी जनजातियां आपको ऐसी मिलेगी जो दो तीन राज्यों में कॉमन होती है, क्योंकि आप रोक तो सकते नहीं है ना। अगर ये जनजाति यहाँ रह रही है तो उसके बगल पड़ोसी राज्य में भी रह रही होगी। तो कडार, इरुलर, पन्नियंस, इसमें याद रखिएगा इरुलर, पन्नियंस और कोरगास, ये तीन आप याद रखिएगा, इरुलर, पन्नियन और कोरगास केरल में। फिर से मैं बताता हूँ बिहार में कौन कौन सा याद रखना है। उरांव, मुंडा, संथाल, तीन आप याद रखिए बिहार से। भुइयां, गारो, हो, उड़ीसा बकरवाल, कोली, ये सभी जम्मू कश्मीर से याद रखिए। इरुलर और बडागा ये याद रखिए तमिलनाडु से। हक्की पिक्की, कोरगास ये याद रखिए आप कर्नाटक से। और उसके बाद केरल से इरुगल, पन्नियंस, कोरगास, ये तीनों याद रखिए। कहाँ से? केरल से। चलिए अगले कुछ जनजाति को देखते हैं। जौनसारी, भूटिया, राजी, बक्सा, थारू। इसमें आपको याद रखना है जौनसारी, भूटिया और थारू, ये तीनों जनजातियां कहाँ से संबंधित हैं? उत्तराखंड, उत्तराखंड या उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं। महाराष्ट्र में कोंकण, कोंकण रेलवे आपने सुना होगा, तो वो कोंकण जनजाति हो गई, कोल्लम जनजाति हो गई और चीरू जनजाति, चीरू, कोंकण और कोल्लम महाराष्ट्र से संबंधित है। माला और सवारा जनजाति यह पश्चिम बंगाल से संबंधित है, माला और सवारा जनजाति। भुइयां जनजाति आपने कहाँ पे और देखा था? भुइयां जनजाति जम्मू कश्मीर में देखा था, और सेम जनजाति मध्य प्रदेश में भी निवास करती है। बंजारो, मोंगियो और साथियों। ये आपको राजस्थानी लैंग्वेज जैसा नहीं लग रहा है, साथियों, मोंगियो, बंजारों। तो ये बंजारा तो आपने फिल्म में भी कई बार सुना होगा। तो वो बंजारा मैक्सिमम टाइम कहाँ से रिलेट करता है? राजस्थान से। तो तीनों याद रखिएगा, बंजारो, मोंगियो और साथियों राजस्थान से है। भील प्लस मालधारी, जिसे गिर सिंह के नाम से जाना जाता है, तो यह गुजरात की जनजाति है, भील तथा मालधारी। इसके बाद अन्य जो महत्वपूर्ण है, इसलिए इसे मैंने लास्ट में रखा है, और सबसे महत्वपूर्ण इसमें जो है जारवा, ओंज और सेंटिनलिन, यह अंडमान में स्थित है। जारवा, ओंज और सेंटिनलिन, ये जरूर याद रखिएगा। सेंटिनलिन एक ऐसी जनजाति है जो आपको अगर देख ली वो अपने द्वीप पे, सेंटिनलिन आइलैंड ही है एक जगह जहाँ पे अगर वो देख ली तो वो आपको मार ही देगी। आपसे बात करना, वो बाहरी लोगों से हमेशा बचना चाहती है। उसकी भाषा ना आपको समझ में आएगी ना उसे आपकी भाषा समझ में आएगी। उसके बाद निकोबार जो है शॉर्ट पेन, और शॉर्ट पेन ही आप याद रखें, निकोबार जनजाति का हो गया। पेलियो मंगोलॉइड और तिब्बतो मंगोलॉइड, ये दोनों हैं। पेलियो मंगोलॉइड कहाँ पे स्थित है? असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर। और फिर तिब्बतो मंगोलॉइड कहाँ पे स्थित है? सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। आप तिब्बतो मंगोलॉइड को याद कर लें, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश के क्षेत्र में। अन्य जनजाति जैसे छोटा नागपुर पठार यानी झारखंड की बात हो रही है, झारखंड साइड की, मुंडा, संथाल, उरांव, अभी मैंने पहले भी बताया था झारखंड का। तो ये सारी जनजातियों को आप याद रखिएगा। आपका मुख्य प्रश्न क्या था जनजाति से संबंधित कि वेद्दा या फिर पिग्मी जनजाति कहाँ पर निवास करती है? तो वह श्रीलंका में निवास करती है। अगला प्रश्न है, माओरी जनजाति का निवास स्थल कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, नीदरलैंड या फिनलैंड? सही आंसर होगा न्यूजीलैंड में माओरी जनजाति निवास करती है। कौन सी जनजाति? माओरी जनजाति। डिटेल से देखते हैं। इसका जो अद्वितीय टैटू जो होता है उसके लिए काफ़ी बॉडी पे ये लोग टैटू बहुत सारा बनवाते हैं, इसीलिए यह जनजाति फेमस है। और करीब 1250 से 1300 के बीच में न्यूजीलैंड में आके बसे थे। और इसका एक कला रूप है माओरी कला। इसका जो अपना कल कला जो है उसको माओरी कला कहते हैं। तो याद क्या क्या रखना है, माओरी जनजाति कहाँ पे निवास करती है? न्यूजीलैंड में निवास करती है। किस लिए फेमस है? अपने अद्वितीय टैटू कला के लिए प्रसिद्ध है। और इसके कला को क्या कहा जाता है? तो माओरी कला कहा जाता है।
अगला है, लोकायत दर्शन किसका नाम है, किसके नाम से संबंधित है, आपको ये बताना है। चार्वाक दर्शन, जैन दर्शन, बौद्ध दर्शन या फिर सांख्य दर्शन। मैंने छह प्रकार के दर्शन बताए थे पिछले वीडियो में, आप जाके देखें। प्रैक्टिस सेट का जो वीडियो है उसमें सांख्य दर्शन यहाँ पे एक रिपीट हुआ है, मैं बता देता हूँ। सांख्य दर्शन के जो मुनि हैं वो कपिल हैं। उसी तरह न्याय दर्शन गौतम, योग दर्शन पतंजलि, इस तरह से छह दर्शन मैंने बताए थे। इसके अलावा आपको जो है लोकायत दर्शन का बताना है कि कौन से हैं। तो ये चार्वाक जो है, चार्वाक दर्शन को ही लोकायत दर्शन कहा जाता है। आपने एक लाइन जरूर सुना होगा, यावत जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत। तो यह जो है पूर्ण आनंद की ओर ले जाने का एक मार्ग था। इसमें इन्होंने कहा था कि जब तक जियो सुख से जियो, अगर आपके पास धन नहीं है तो उधार लेके भी आप घी पियो। तो इस तरह की जो सुखवादी दर्शन है इसी को हम लोग लोकायत लोकायत दर्शन कहते हैं और इसके प्रणेता जो थे वो चार्वाक थे। अगला है, नगर पालिकाओं की जिम्मेदारियों से संबंधित अनुसूची कौन सी है? नाइन्थ, एलेवेंथ, टेंथ या फिर ट्वेल्थ? सही आंसर होगा ट्वेल्थ अनुसूची जो है वह नगर पालिकाओं से संबंधित है। हमारे संविधान में कुल बारह अनुसूचियां हैं, आप उसे ज़रूर याद कर लीजिए। मैं अभी एक एक करके आपको बताता हूँ। तीन तीन का ग्रुप बना के आप याद करिए, आपको याद हो जाएगा। मैं अभी याद करवाने का प्रयास करता हूँ। सबसे पहला जो अनुसूची है वह कहा गया है कि भारत का राज्य और केंद्र शासित क्षेत्रों की बात करता है। कौन सा? पहला अनुसूची। अब देखिए, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश की बात हो गई तो उसके प्रशासक की भी बात होगी। प्रशासक मतलब जो भी सार्वजनिक पद धारण करने वाले हैं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, न्यायाधीश, इन सब की बात हुई तो इन सब के वेतन की बात होगी, क्योंकि ऐसे तो कोई काम करेगा नहीं। इस तरह से आप याद रखिएगा। सबसे पहले कि कितना देश, कितना राज्य है और कितना केंद्र शासित प्रदेश है, यह अनुसूची वन में दिया गया है। उसके बाद जितने भी सरकारी पोस्ट के अधिकारी हैं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, न्यायाधीश, उन सभी के वेतन के बारे में चर्चा दूसरा में किया गया। अब वेतन मिल गया, वेतन देना तभी चालू किया जाएगा जब आप शपथ लेंगे, आप उस काम को करेंगे। तो सारे अधिकारियों के, न्यायाधीश और निर्वाचित अधिकारियों के शपथ के लिए जो प्रावधान दिया गया, जो प्रारूप दिया गया है, वह तीसरा अनुसूची में दिया गया है। तो तीन अनुसूची मैं उम्मीद करता हूँ आपको याद हो गया होगा। तीन तीन के ग्रुप में आप याद करिए, तीन याद हो गया होगा। पहला राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की बात करता है, दूसरा सभी के वेतन की बात करता है, तीसरा सभी सभी अधिकारियों के शपथ की बात करता है।
वहीं पे चौथा का अगर हम बात करें तो वह राज्यसभा में सीटों का आवंटन करता है। और पांचवा छठा साथ में याद रखिएगा। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों का जो वर्णन है वह है पांचवा में, और छठा में भी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों का ही वर्णन है, लेकिन वह कुछ खास राज्यों के लिए है। A T M M Assam, Tripura, Meghalaya, Mizoram. A T M आप याद रखिए ना, ए टी एम जाते हैं आप रुपया निकालने के लिए, तो ए टी एम में एक और एम आप लगा दीजिएगा, तो A T M M Assam, Tripura, Meghalaya, Mizoram. मैं इसी तरह से याद रखा हूँ। छठी अनुसूची किन किन राज्यों को डील करती है? असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम। किस चीज़ में डील करती है? तो अनुसूचित जाति तथा जनजाति क्षेत्रों और प्रशासन के बारे में डील करती है। तो तीन और मैं याद करवाता हूँ। चौथा राज्यसभा में सीटों का आरक्षण। पांचवा जो हो गया वह जनजाति, पांचवा छठा दोनों साथ में याद रखें। पांचवा छठा जो है जनजाति और अनुसूचित जाति और जनजाति के बारे में, उसका क्या प्रशासनिक क्षेत्र के बारे में और नियंत्रण के बारे में किया गया है। तो छठा में क्या है, चार स्पेशल राज्यों के लिए दिया गया है, A T M M Assam, Tripura, Meghalaya, Mizoram. चलिए अगला देखते हैं कि सातवां अनुसूची जो है वह केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची से संबंधित है। आठवां किससे संबंधित है? हमारे बाईस भाषाएं जो आधिकारिक भाषाएं संविधान में दिया गया है उसकी चर्चाएं आठवीं अनुसूची में किया गया है। वहीं नौवीं अनुसूची में कुछ अधिनियमों और विनियमों को स्थाप-, स्थापित किया गया है नौवीं अनुसूची के तहत, और ये अभी रिलेवेंट है नहीं, इससे कभी प्रश्न पूछा भी नहीं गया है। तो अब सात और आठ को याद रखें जो कि महत्वपूर्ण है। तीन अनुसूची, तीन सूची, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची सातवां अनुसूची में, और आठवां में जो है वह आधिकारिक भाषाएं। उसके, उसके बाद दसवां का बात करें तो दस, दस से दल बदल याद रखिएगा, दल बदल ये दस से हो गया। दल बदल संबंधी कानून जो है वह किसमें, दसवीं अनुसूची में दिया गया है। और ग्यारहवीं और बारहवीं को साथ में याद रखिएगा। ग्यारहवीं में पंचायत की चर्चा की गई है और बारहवीं में पंचायत की ही चर्चा की गई है, लेकिन वो नगर पंचायत की, शहरी पंचायत की बात किया गया है। और जो ग्रामीण पंचायत की बात किया गया है वह ग्यारहवीं अनुसूची में किया गया है। यहाँ पे आपका प्रश्न क्या था? आपका जो प्रश्न था वह नगर पालिकाओं की जिम्मेदारी संबंधित अनुसूची कौन सी है? तो ऑब्वियसली बारहवीं अनुसूची ही होगा। उपनिषद वेद का कौन सा अंग है? प्रथम, तृतीय, पंचम, अंतिम।
तो सही आंसर होगा अंतिम। उपनिषद। उपनिषद का मतलब क्या होता है पहले वो समझिए, फिर मैं बताऊंगा कि वैदिक साहित्य कैसे कैसे विकास हुआ है। सबसे पहले क्या बना, फिर उसके बाद क्या बना, फिर उसके बाद क्या बना, इस तरह से मैं बताऊंगा और उसी के बेसिस से यह प्रश्न है। पहले आप आंसर देख लें, फिर मैं डिटेल से बताऊंगा, तब यह प्रश्न आपको समझ में आएगा। तो पहले उपनिषद को जानिए। उपनिषद है क्या? यह दार्शनिक ग्रंथ है और इसे लास्टली क्या कहा जाता है? वेद अंत कहा जाता है। वेदांत यानी वेद का जो अंतिम रूप बन के हम लोगों के पास आया वह कौन सा था? उपनिषद ही था। और चूँकि उपनिषद को वेदांत कहा जाता है, यहीं से क्लियर हो जाता है। और उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? उप मतलब पास और निषद, निषट, सड सट सड का मतलब होता है बैठने के लिए। तो शिक्षक के पैरों के पास बैठ कर शिक्षा हासिल करना ही उपनिषद का ये था। और उपनिषद में कैसे कैसे प्रश्न, ब्रह्मांड में क्या है, ब्रह्मांड में आपका अस्तित्व क्या है, मतलब आप कौन हैं, क्यों आए हैं, जीवन का उद्देश्य क्या है, इन सभी चीज़ों की जो चर्चा की गई है यह उपनिषद में किया गया है। इससे महत्वपूर्ण चीज़ जो यहाँ पे है, जो काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है, वह देखिए। सबसे वैदिक साहित्य की अगर हम बात करें तो सबसे पहले वेद बन के आया। वेद से ब्राह्मण ग्रंथ, यानी एक वेद, चार वेद जो हमारे हैं उनसे कई सारे ब्राह्मण ग्रंथ बने और उन ब्राह्मण ग्रंथों से आरण्यक बना, आरण्यक के बाद उपनिषद बना। तो इस तरह से उसके बाद वेद, पुराण और पुराण बने, फिर उसके बाद महाकाव्य बने जैसे रामायण वगैरह हो गया। तो ये इस तरह से है, लेकिन मुख्यतः आपको चार याद करना है। सबसे पहले क्या आया? वेद आया। उसके बाद क्या आया? ब्राह्मण ग्रंथ आया, ब्राह्मण ग्रंथ आया, उसके बाद आरण्यक आया और उसके बाद उपनिषद आया। ये कभी-कभी इसका सीरीज पूछ दिया जाता है, जैसा कि प्रश्न नहीं आपको दिख रहा होगा, निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का कौन सा क्रम सही है? तो यही क्रम सही है। सबसे पहले वेद, वेद के बाद ब्राह्मण ग्रंथ और उसके बाद आरण्यक और उसके बाद उपनिषद। किस प्रकार के वन प्रदेश को विश्व का फलोद्यान कहा जाता है? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, शीतोष्ण पर्णपाती वन, शीतोष्ण सदाबहार वन या भूमध्य सागरीय वन? तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा भूमध्य सागरीय वन को विश्व का फलोद्यान कहा जाता है। इंग्लिश में fruit garden of the world किस प्रकार के वन को कहा जाता है, डिटेल से देख लीजिए। चूँकि यहाँ पे बाग अधिक हैं, जो भी खट्टे फल होते हैं जैसे अंजीर, संतरा, अंगूर, जैतून, ये सभी भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में ही उगाए जाते हैं, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं? विश्व का फलोद्यान कहते हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने निम्नलिखित में से किसे संविधान की हृदय और आत्मा माना था? तो ऑप्शन है जीवन का अधिकार, समानता का अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार।
सही आंसर होगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भारतीय संविधान की हृदय और आत्मा कहा था। अब जरा समझते हैं कि हृदय और आत्मा कहने का मतलब क्या है। ये कहने का मतलब यही है कि जो आपका मौलिक अधिकार होता है उसकी रक्षा के लिए संवैधानिक उपचार किए गए हैं। यानी अगर आपके मौलिक अधिकार का हनन होता है तो उसके लिए अनुच्छेद बत्तीस के तहत सुप्रीम कोर्ट को रिट जारी करने का अधिकार है और अनुच्छेद 226 के तहत सर्वोच्च न्यायालय को रिट जारी करने का अधिकार है। तो ये दोनों रिट क्या होता है इसके लिए मैंने डिटेल से वीडियो बनाया है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके देख लीजिए या फिर आप गूगल पे सर्च करके देख लीजिए। पांच प्रकार का रिट होता है, इसके लिए मैंने ट्रिक भी बताया था। बंदी पर प्रतिक्षण मेरा अधिकार है, बंदी प्रत्यक्षीकरण, उत्प्रेषण, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा, इस तरह से है। तो मैं इतना डिटेल में नहीं जाऊंगा, बस आप ये याद रखें कि इसे संविधान की आत्मा और हृदय इसलिए कहा था क्योंकि आपका मौलिक अधिकार, जो भी आपके मौलिक अधिकार हैं उसकी रक्षा करने के लिए सुप्रीम कोर्ट सीधे आदेश देता है। अगला प्रश्न है, विश्व की सर्वाधिक विश्वासघाती नदी किसको कहा जाता है? सर्वाधिक विश्वासघाती नदी किसे कहा जाता है? नील नदी, अमेजन नदी, मिसिसिपी नदी या फिर ह्वांगहो नदी? तो सही आंसर होगा ह्वांगहो नदी को सर्वाधिक विश्वासघाती नदी कहा जाता है। और पिछले प्रैक्टिस सेट को अगर आपने देखा होगा तो उनमें इन और सारी नदियों का चर्चा है। नील नदी सबसे लंबी नदी जो है विश्व की वह नील नदी है। सबसे चौड़ी नदी की अगर बात हो तो अमेजन नदी सबसे चौड़ी नदी है। उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी नदी जो है मिसिसिपी मिसौरी, मिसौरी नदी जो है वह मिसिसिपी की सहायक नदी है। मैंने पहले प्रैक्टिस सेट में ये ऐसे प्रश्न लाए थे। तो धीरे धीरे अगर आप मेरे पूरे प्रैक्टिस सेट को देखते हैं तो आप ये अनुभव करेंगे कि आपके अंदर बहुत सारा कलेक्शन जमा हो गया है प्रश्नों का और आप अच्छे से प्रश्नों का हल कर पा रहे हैं। चलिए इसके डिटेल में थोड़ा सा देखते हैं कि ह्वांगहो नदी जो कि चीन के शोक के नाम से जानी जाती है, क्योंकि ऐसा क्यों कहा जाता है चीन का शोक? क्योंकि यह बाढ़ के समय अपना रुख जो है वह बदल लेती है। अगर इस बार बाढ़ चीन में आया है किसी एरिया में, जिस एरिया से ये नदी बही है अगले बार फिर उसी एरिया से नहीं आएगी। यही सेम हाल होता है अपने यहाँ कोसी नदी का। इसलिए बिहार का शोक किसे कहा जाता है? कोसी नदी। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। भारत में उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार किसके पास होता है? भारत का मुख्य न्यायाधीश, केंद्रीय विधि मंत्रालय, भारत की संसद या फिर भारत का राष्ट्रपति।
सही आंसर है भारत की संसद। अगर उच्च, उच्चतम न्यायालय उच्चतम न्यायालय की बात हो रही है, उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है, तो उसमें न्यायाधीशों की संख्या हाल ही में बढ़ाया गया था, तो इसीलिए यह प्रश्न बना है कि अगर उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीश कितने होंगे टोटल, मुख्य न्यायाधीश को मिला के, ये सारे चीज़ों को निर्धारित करने की शक्ति जो है वह संसद के अंदर है। अब अपने से अगर सर्वोच्च न्यायालय वैसे तो स्वतंत्र है कार्यपालिका से, लेकिन फिर भी अगर वो खुद से डिसाइड करे कि कितना न्यायाधीश होगा सुप्रीम कोर्ट में, ये सब सही नहीं होता है, इसीलिए संसद को यह अधिकार दिया गया है। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने की शक्ति संसद को निहित है। अच्छा, 2019 में न्यायाधीशों की संख्या में चार न्यायाधीशों की वृद्धि की गई थी। पहले जो था वह 31, मुख्य न्यायाधीश को मिला के टोटल 31 हुआ करते थे और अभी जो है 34 हो गया है, यानी एक मुख्य न्यायाधीश और 33 अन्य न्यायाधीश। आपको याद क्या रखना है, एक बार फिर से याद रखिए, अभी हाल में याद रखें कि सर्वोच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं और 33 अन्य न्यायाधीश होते हैं। और सर्वोच्च न्यायालय की चर्चा आर्टिकल कौन से अनुच्छेद में किया गया है? संविधान के अनुच्छेद 124 में सर्वोच्च न्यायालय की चर्चा की गई है। सर्वोच्च न्यायालय के जजों का वेतन किससे आहरित होता है? सहायक अनुदान, आकस्मिक निधि, संचित निधि या फिर लोक लेखा। सही आंसर जो आपका होगा वह होगा संचित निधि। जो संचित निधि होती है उससे सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन जाता है। अभी आपने देखा कितने न्यायाधीश, एक मुख्य न्यायाधीश प्लस तैंतीस अन्य न्यायाधीश, इन सभी का वेतन कहाँ से जाता है? तो संचित निधि से जाता है। आइए जानते हैं संचित निधि के बारे में। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो भारत का एक केंद्रीय बैंक है और भारत में केंद्रीय बैंकिंग प्रणाली को संभालता है। और देखिए, आकस्मिक निधि और संचित निधि में क्या अंतर होता है? संचित निधि जो होता है वह इन्हीं कुछ पदाधिकारी जैसे राष्ट्रपति का वेतन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन है, या कुछ वैसा काम जो पहले से पूर्व प्लान्ड है उसके लिए करने के लिए संचित निधि से वेतन लिया जाता है या संचित निधि से रुपया निकाला जाता है। जबकि आकस्मिक निधि जो होता है वह क्या होता है ये जानने का ज़रूरत है। किसी भी आपात स्थिति, मान लीजिए कि किसी राज्य में अचानक बहुत बड़ा बाढ़ आ गया या फिर भूकंप आ गया जिसके कारण बहुत जान माल की क्षति हो गई, तो वैसे केस में प्रधानमंत्री ये आकस्मिक निधि से धन निकाल के उस राज्य को दे सकते हैं।
तो ये होता है आकस्मिक निधि और संचित निधि। और संचित निधि में ऐसा कुछ नहीं है कि इमरजेंसी के लिए उसका यूज किया जाता। वो पता है कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इन सभी का वेतन जो होगा वो सब संचित निधि से दिया जाएगा। कुछ अन्य खर्चे हैं, उन सभी का पहले से लेखा जोखा ब्यौरा रहता है। अगले प्रश्न को देखते हैं, भारत ने किस वर्ष तक क्षय रोग को समाप्त करने की घोषणा की है? अच्छा, क्षय रोग को इंग्लिश में ट्यूबरकुलोसिस या टीबी कहा जाता है। 2025, 2024, 2026, 2027। तो सही आंसर होगा 2025 तक। भारत ने किस वर्ष तक क्षय रोग को समाप्त करने की घोषणा की है? 2025 तक भारत ने क्षय रोग को समाप्त करने की घोषणा की है। टीबी के विनाशकारी स्वास्थ्य को, स्वास्थ्य पर इसका जो परिणाम है उसको देखते हुए हर साल 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस यानी टीबी दिवस मनाया जाता है। यह भी कई बार पूछा गया है और अब तो ये नहीं पूछा जाता है कि किस दिन को टीबी दिवस मनाया जाता है, वो तो सभी बच्चे को याद हो गया है कि 24 मार्च को मनाया जाता है। अब आपसे जो पूछा जाएगा वह थीम पूछा जाएगा, तो आप बताइएगा कि जो 2023 में विश्व टीबी दिवस मनाया गया उसका थीम क्या है। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएँ। इस दिन अठारह में डॉक्टर रॉबर्ट कोच रॉबर्ट कोच ने टीबी के कारण वाले जो बैक्टीरिया थे, जिसे माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस कहा जाता है, तो उसकी खोज की गई थी। किन्होंने किया था? रॉबर्ट कोच ने। परिसीमन आयोग की स्थापना कब की गई? तो when was the delimitation commission established? 2002 ईस्वी, 2004, 2005 और 2006। ये हाल वाला पूछा गया है कि हाल में परिसीमन आयोग की स्थापना कब की गई? तो सही आंसर होगा 2002 ईस्वी में। अब तक चार बार परिसीमन आयोग की स्थापना की जा चुकी है। परिसीमन आयोग होता क्या है, सबसे पहले तो आपके दिमाग में ये प्रश्न आता होगा। तो आप जो सुनते हैं ना कि इस लोकसभा सीट से ये विजयी हुए, ये एमपी वहाँ के हैं, यानी सांसद ये इस लोकसभा सीट से जीते हैं। आपने सुना होगा कि इस विधानसभा सीट से ये एमएलए बने हैं। तो ये जो क्षेत्र जो होता है ना, लोकसभा सीट और विधानसभा क्षेत्र जो होता है, ये इसी का निर्धारण करने के लिए परिसीमन आयोग का गठन पहली बार 1952 में हुआ था। आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, पहला जो परिसीमन आयोग बना था वह 1952 में बना था। उसके बाद से चार बार परिसीमन आयोग का गठन हुआ है। अभी जो चल रहा है परिसीमन आयोग वह 2002 का परिसीमन आयोग चल रहा है। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि इसका मुख्य कार्य जो होता है वह जनसंख्या के आधार पे लोकसभा क्षेत्र और विधानसभा क्षेत्र का बंटवारा करना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। ल्यूमेन किसका मात्रक है? ज्योति तीव्रता का, ज्योति फ्लक्स का, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं।
ल्यूमेन आपने नाम जरूर सुना होगा। तो सही आंसर होगा ज्योति फ्लक्स का जो मात्रक होता है वह ल्यूमेन होता है। ज्योति फ्लक्स होता क्या है पहले ये जानिए। अगला लाइन में आपका है ज्योति फ्लक्स एक प्रकाश स्रोत द्वारा सभी दिशाओं में प्रति यूनिट समय में उत्सर्जित प्रकाश ऊर्जा की मात्रा होती है। यानी एक यूनिट, एक यूनिट चाहे वो सेकंड लें आप मिनट लें, एक यूनिट समय में जितनी प्रकाशीय ऊर्जा चारों साइड उत्सर्जित होती है उसको ही हम ज्योति फ्लक्स कहते हैं। अच्छा, ल्यूमेन किसका मात्रक? ल्यूमेन जो है वो एसआई का व्युत्पन्न है। कैंडला आपने सुना होगा, सीडी कैंडला जो होता है वह ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है कैंडला, और उसी का व्युत्पन्न इकाई बनाया गया है, यानी उसी से बनाया गया है। जैसे आप पढ़ते होंगे ना कि सात जो है वह मौलिक जो टोटल इकाई होता है, सात आधारभूत इकाई होता है, जिसमें द्रव्यमान होता है, द्रव्यमान हो गया, उसके बाद वेलोसिटी होता है, सॉरी वेलोसिटी नहीं, द्रव्यमान होता है, टाइम का सेकंड होता है, उसके बाद मीटर होता है, दूरी का मीटर होता है। इस तरह से सात इकाई होते हैं। उस इकाई से ही अन्य व्युत्पन्न इकाइयाँ बनाई जाती है। जैसे अगर हम दूरी का मीटर बोले और जो सेकंड होता है वह टाइम का होता है, तो मीटर पर सेकंड ये किसका यूनिट होता है? तो मीटर पर सेकंड या मीटर पर सेकंड स्क्वायर ये सब बनाए जाते हैं, तो ये व्युत्पन्न इकाइयाँ कहलाती है। उसी तरह जो ल्यूमेन है यह किससे बनाया गया है? तो कैंडला, आधारभूत इकाई कौन सा है? कैंडला है, और कैंडला से ल्यूमेन बनाया गया है। आपसे यह भी एग्जाम में पूछा गया है कि एक ल्यूमेन बराबर क्या होता है, तो एक ल्यूमेन बराबर होता है one C D into S R. S R क्या है? स्टेडियम। आपने पढ़ा होगा कि ठोस कोण का जो एसआई यूनिट होता है वह स्टेडियम होता है। तो वन ल्यूमेन बराबर one C D into steradian. चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए प्रश्न थोड़ा बोरिंग आपके लिए हो सकता है, लेकिन एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे क्योंकि आप बीपीएससी के एग्जाम में बैठ रहे हैं, आपको इस बात का ख्याल रखना चाहिए। और ये सारे प्रश्न जो मैंने आज लाया है यह प्रीवियस ईयर से कहीं ना कहीं रिलेट करता है। आप प्रीवियस ईयर पेपर को उठा के देखिए बीपीएससी का, ऐसे ही प्रश्न वहाँ देखने को मिलते हैं। ल्यूमेन किसका इकाई है? आंसर हो गया ज्योति फ्लक्स का। अगला प्रश्न देखिए, पालक के पत्ते में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? विटामिन, कार्बोहाइड्रेट, आयरन या वसा? तो सही आंसर यहाँ पे जो होगा वह होगा आयरन की मात्रा। प्रचुर मात्रा में आयरन अगर पाया जाता है तो वह पालक के पत्तों में पाया जाता है। और जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, लौह और कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है और इसे अक्सर कच्चा जैसे ही आप पका के खाते हैं नॉर्मली कच्चा पालक जो होता है उसमें एक चीज़ और पाया जाता है, वो ऑक्जिलेट पाया जाता है। और आप जानते हैं कैल्शियम ऑक्जिलेट हमारे शरीर में जो बॉडी में पेट में जो स्टोन बनता है, चाहे वो किडनी स्टोन हो या कहीं और पे स्टोन जो बनता है, वह कैल्शियम ऑक्जिलेट ही होता है। और इसीलिए ज़्यादा ज़्यादा पालक खाने की मनाही होती है। लेकिन जिसे आयरन की कमी होती है, लौह की कमी होती है, उसे पालक खाने की सलाह दी जाती है। और जो आमाशय और छोटी आंत में कैल्शियम और आयरन के अवशोषण को रोकते हैं। तो ये ऑक्जिलेट का एक कार्य भी होता है जो शरीर के लिए लाभदायक भी है। क्या लाभदायक है? आमाशय और छोटी आंत में कैल्शियम और आयरन के अवशोषण को रोकते हैं। तो यानी छोटी आंत जो है कैल्शियम और आयरन को अवशोषित कर लेता है, उसको रोकने का कार्य करता है कौन सा? ऑक्जिलेट। और वहीं ऑक्जिलेट का बुरा इफेक्ट क्या होता है? कैल्शियम ऑक्जिलेट जो होता है वह हमारे अंदर पथरी का निर्माण करता है। तो यहाँ से मुख्य बातें हमने क्या जाना, पालक में लौह और कैल्शियम अधिक मात्रा में पाया जाता है। पालक जो होता है उसमें उसके ज़्यादा सेवन से पथरी की बीमारी होने की संभावना रहती है। ये सारी बातें हमने जाना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन पाते हैं दालों से, सब्जियों से, दूध से और ये सभी। तो सही आंसर होगा दालों से। शाकाहारी में जो है दाल और सोयाबीन, ये दोनों ही मुख्य स्रोत होते हैं प्रोटीन के। तो यहाँ पे सोयाबीन है नहीं, इसीलिए सबसे सही आंसर कौन सा होगा? दालों से प्रोटीन सबसे ज़्यादा प्राप्त करते हैं। अगला है, मानव शरीर में वसा जमा होती है यकृत में, त्वचा में, वसा ऊतक में या इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा वसा ऊतक में क्या होता है? जमा होती है। मानव शरीर में वसा का भंडारण वसा ऊतक में होता है। और वसा ऊतक कैसा है, किस तरह का ऊतक है, ये आपसे पूछा गया है। तो आप याद रखिएगा संयोजी ऊतक यह होता है, एक प्रकार का संयोजी ऊतक है। और ये किस तरह का शिथिल संयोजी ऊतक है जो मुख्य रूप से त्वचा के नीचे स्थित होता है। और इसीलिए जब आप ज़्यादा फैटी चीज़, ऑयली चीज़ खाने के लिए मना किया जाता है, ज़्यादा तेल घी आप जब खाते हैं तो आपका मोटापा बढ़ता है। कि क्यों? क्योंकि त्वचा के नीचे जो वसा ऊतक होता है उसमें वसा जमा होने लगता है, जिसके कारण आपका मोटापा बढ़ता है। तो ये चीज़ें आपको दिमाग में रखना चाहिए। और वसा जो है, वसा ऊतक एक केंद्रीय उपापचय अंग के रूप में कार्य करता है और शरीर के ऊर्जा सम स्थिति को नियंत्रित करता है। ये हो गया आपका।
और जैसा कि आपको मैंने बताया कि यहाँ पे वसा जो है वह संचित रहता है और आप जानते हैं इंस्टेंट एनर्जी हमको भले ही कार्बोहाइड्रेट से मिलता है, लेकिन पर कैलोरी एनर्जी जो है वह वसा से हमें सबसे अधिक मिलता है। तो अगर वसा आपके बॉडी के अंदर संचित है और जब आप उपवास करते हैं तो उस दिन भी अगर आप एनर्जेटिक फील करते हैं तो उसी वसा ऊतक से वसा का उपयोग फिर से किया जाता है बॉडी के द्वारा। अगला प्रश्न है, वही प्रश्न का आंसर है आपका, मानव शरीर में वसा जमा होती है, वसा ऊतक में जमा होती है। अगला है, किस इतिहासकार ने कहा था कि अकबर का दीन इलाही उसकी मूर्खता का स्मारक है? Abdul Qadir Khan, B A Smith, Khafi Khan या जदुनाथ सरकार? आपको इसका आंसर देना है। तो सही आंसर होगा वी ए स्मिथ ने कहा था कि अकबर का दीन इलाही उसकी मूर्खता का स्मारक था। यह बात वी ए स्मिथ ने कहा था। आगे आप देख सकते हैं 15 अक्टूबर 1542 को अकबर का जन्म हुआ था और उसका जो पूरा नाम था जलालुद्दीन अकबर नाम था। और हुमायूं हुमायूं की जब मौत होती है पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में, तो उसके बाद उस समय उसकी आयु जो थी वह तेरह साल का था और उसी समय उसे गद्दी सौंपा गया। ये बात आपको जाननी है। इसके बाद अब हम आते हैं, एक नया धर्म अकबर ने चालू किया था जिसमें हिंदू, सिख, ईसाई, हिंदू धर्म, ईसाई और पारसी, इन सभी धर्मों को मिला के एक नया धर्म बनाया जिसका नाम उसने दीन इलाही रखा। और दीन ए इलाही का मतलब होता है ईश्वरीय एकेश्वरवाद, यानी भगवान एक ही है, इसी चीज़ को दिखाने के लिए उसने दीन ए इलाही धर्म को बनाया था। और इस प्रयास को, अकबर के इस प्रयास को एक इतिहासकार हैं जिनका नाम है वी ए स्मिथ, यानी विंसेंट स्मिथ, इन्होंने अकबर के दीन इलाही को उनकी मूर्खता का स्मारक कहा था, ना कि ज्ञान का। ऐसा इसलिए कि सब धर्म का अपना अलग-अलग महत्व होता है। उसने सारे धर्म को संगठित करने का प्रयास किया जो लगभग असफल ही रहा, और इसीलिए उस वी ए स्मिथ ने उन्हें कहा था कि यह उसका मूर्खता का स्मारक कहा था दीन इलाही धर्म को, ना कि ज्ञान का। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से कौन रेशमी वस्त्र का सबसे बड़ा उत्पादक है? पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, तमिलनाडु, बिहार। रेशमी वस्त्र का बात किया जा रहा है तो सही आंसर है कर्नाटक। कर्नाटक में रेशम का उत्पादन अत्यधिक होता है और रेशमी वस्त्र वहाँ पे बनाए जाते हैं। अगर बिहार में रेशम के वस्त्र की बात की जाए तो भागलपुर, भागलपुर की जो साड़ी है वो सब फेमस है। और रेशमी वस्त्र की अगर बात किया जाए तो भागलपुर होता है।
भारत का राष्ट्रीय समुद्री पार्क स्थित है निकोबार द्वीप समूह, चिल्का झील, सुंदरवन, कच्छ। तो भारत का समुद्री राष्ट्रीय समुद्री पार्क कहाँ पे स्थित है? सही आंसर होगा कच्छ में स्थित है। कच्छ कहाँ? गुजरात में। आइए डिटेल से देखते हैं। मरीन नेशनल पार्क और समुद्री अभ्यारण्य। भारत का पहला समुद्री अभ्यारण्य कच्छ की खाड़ी के दक्षिणी भाग के साथ जामनगर, द्वारिका, मोरबी जिले को कवर करते हुए खंडित क्षेत्रों में स्थित है। यानी सिर्फ और सिर्फ ये मरीन नेशनल पार्क जो है कच्छ कहा जाता है, क्योंकि ज़्यादा पार्ट कच्छ में आता है। कच्छ की खाड़ी के साथ साथ जामनगर, द्वारिका, इन सभी क्षेत्रों को मिला करके मरीन नेशनल पार्क बनाया गया है। और यह भारत का पहला समुद्री नेशनल पार्क है जिसमें समुद्री राष्ट्रीय उद्यान में जामनगर तट पर बयालीस द्वीप स्थित हैं। इतना डिटेल आपको नहीं जानना है, एक शब्द में आप जान लीजिए कि भारत का जो पहला समुद्री राष्ट्रीय पार्क था वह कच्छ में खोला गया। और अग, अगला और कुछ जान लीजिए आप, जैसे Mahatma Gandhi marine national park बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, यह अंडमान द्वीप समूह में स्थित है। अगर हम बात करें अगले नेशनल पार्क की, गहिरमाथा मरीन वन्यजीव अभ्यारण्य या गहिरमाथा वन्यजीव अभ्यारण्य, ये भी आपसे कई बार पूछा गया है, तो यह उड़ीसा का वन्यजीव अभ्यारण्य है। मन्नार मरीन नेशनल पार्क यह तमिलनाडु का है। Malvan marine wild life sanctuary ये महाराष्ट्र का है। तो अभी आपने कौन कौन सा देखा? पहले पहला मरीन नेशनल पार्क कच्छ में है, दूसरा जो है Mahatma Gandhi marine national park या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है, गहिरमाथा वन्यजीव अभ्यारण्य या फिर गहिरमाथा मरीन वन्यजीव अभ्यारण्य या उड़ीसा के समुद्री तट पर स्थित है। मन्नार मरीन, मन्नार जब भी आया तो वो तमिलनाडु के साइड, मन्नार की खाड़ी, पिछले प्रश्न में भी मैंने बताया था, भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जो खाड़ी है और जो स्ट्रेट है उसे पाक स्ट्रेट कहा जाता है, जिस खाड़ी है तो वह मन्नार की खाड़ी है। तो मन्नार मरीन नेशनल पार्क यह कहाँ हो गया? तमिलनाडु में। और Malvan marine wild life sanctuary यानी मरीन नेशनल पार्क जो है मालवन, वह महाराष्ट्र में स्थित है। तो आप ये पांचों को याद रखिएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। भारत में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की अधिकतम संख्या निम्नलिखित में से किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आती है? कोलकाता उच्च न्यायालय, गुवाहाटी उच्च न्यायालय, मद्रास उच्च न्यायालय या फिर बॉम्बे उच्च न्यायालय। मैंने पिछले एपिसोड में बताया था कि आप बताइए जरा संविधान के किस अनुच्छेद में यह कहा गया है कि एक दो या दो से अधिक उच्च न्यायालय को मिला के एक उच्च न्यायालय बनाया जाएगा, यानी दो या दो से अधिक राज्यों का एक ही कॉमन उच्च न्यायालय होगा। यह किस अनुच्छेद में कहा गया है? आप कमेंट करके जरूर बताएँ, क्योंकि मैंने ये पिछले एपिसोड में बताया था। चलिए अभी देखते हैं कि अभी पूछा गया है कि कौन सा ऐसा उच्च न्यायालय है जिसमें अधिकाधिक यानी ज़्यादा से ज़्यादा केंद्र शासित प्रदेश या फिर राज्य मिले हुए हैं। तो इसका सही आंसर होगा गुवाहाटी उच्च न्यायालय। और यह किस साइड है? उत्तर पूर्वी भारत में स्थित है। तो देखिए इसमें कौन कौन सा, पहले हम देख लेते हैं कलकत्ता हाई कोर्ट में कौन कौन सा स्थित है, क्योंकि आपका पहला जो ऑप्शन था वो कलकत्ता उच्च न्यायालय ही था। तो कलकत्ता उच्च न्यायालय में देखते हैं पश्चिम बंगाल राज्य, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, इन दोनों का जो न्यायालय है वह कंबाइंड न्यायालय कौन सा है? कलकत्ता उच्च न्यायालय। याद रखिएगा, अंडमान निकोबार में अगर कोई डिस्प्यूट हुआ तो उसके लिए वो कौन से न्यायालय के तरफ जाएंगे? कलकत्ता उच्च न्यायालय। और पश्चिम बंगाल का तो राजधानी ही है, तो कलकत्ता उच्च न्यायालय में दो राज्य या केंद्र शासित प्रदेश आते हैं, एक पश्चिम बंगाल और एक अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। अगला जो है वह गुवाहाटी उच्च न्यायालय, और इसी में सर्वाधिक राज्य आते हैं, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मिजोरम। इन सभी में अगर कोई भी डिस्प्यूट होगा, कोई भी विवाद होगा, तो वो लोग कहाँ जाएंगे? गुवाहाटी उच्च न्यायालय, क्योंकि इनका जो उच्च न्यायालय है वो कौन सा है? गुवाहाटी उच्च न्यायालय है। फिर से देख लीजिए, गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत चार आते हैं, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मिजोरम। अगला है तमिलनाडु राज्य, पुडुचेरी का केंद्र शासित प्रदेश और इसके मूल अधिकार क्षेत्र में आता है। यानी मद्रास हाईकोर्ट की अगर हम बात करें, या मद्रास हाईकोर्ट जो आ जाता है उसके अंतर्गत कौन कौन सा आता है? तमिलनाडु और पुडुचेरी। तो एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, तीन जो हैं, कलकत्ता उच्च न्यायालय, मद्रास उच्च न्यायालय और गुवाहाटी उच्च न्यायालय। गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत कौन कौन सा आता है? तो असम, नागालैंड, मणिपुर, सॉरी मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश। असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश यह गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। अगर हम बात करें कलकत्ता उच्च न्यायालय के अंतर्गत तो दो आता है, एक आपका वेस्ट बंगाल और दूसरा जो है वह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। अगर हम मद्रास उच्च न्यायालय की बात करें तो तमिलनाडु और पुडुचेरी इसके अंतर्गत आता है। चलिए अगला है, राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के चेयरमैन को कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के चेयरमैन, चेयरपर्सन को कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या मुख्य न्यायाधीश? तो सही आंसर होगा राष्ट्रपति इन्हें नियुक्त करते हैं। राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण, नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी। अगला देखते हैं, भारत की जलवायु कैसी है? ये सारे प्रश्न तो बीपीएससी का फेवरेट प्रश्न है जलवायु से रिलेटेड, क्योंकि आजकल जो है जलवायु परिवर्तन ये मुख्य मुद्दा हो गया है। तो इससे रिलेटेड जो भी प्रश्न होंगे उसे आप ज़रूर देख के जाइएगा। तो भारत की जलवायु कैसी है? उष्ण एवं शीतोष्ण, उष्णकटिबंधीय मॉनसूनी, मॉनसूनी या फिर समशीतोष्ण। देखिए ऑप्शन में घुमाने का प्रयास किया गया है, लगभग लगभग लोगों को पता होगा कि मॉनसूनी है, लेकिन किस तरह की मॉनसूनी, उष्णकटिबंधीय मॉनसूनी या सिंपल मॉनसूनी जलवायु है।
तो सही आंसर होगा उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल मानसून जो है वैसी जलवायु भारत की जलवायु है। देखते हैं डिटेल से। भारतीय जलवायु को हवाओं के मौसमी उलटफेर के कारण मानसून प्रकार की जलवायु के रूप में वर्णित किया गया है, क्योंकि भारत की जो, भारत जो है कृषि प्रधान देश है और भारत की कृषि जो है वह मुख्यतः मानसून पे ही आधारित होती है, यानी बारिश होना और मौसम परिवर्तित होना यह मानसून के ही कारण होता है। तो यह भूमि और जल निकायों के गर्म होने की भिन्नता और दबाविक स्थितियों के कारण होता है। तो होता क्या है कि हवाएँ का रुख, हवाओं का जो रुख है वह बदलते रहता है और इसी के कारण बारिश होती है। तो मेनली कहा जाए तो यही यही प्रक्रिया जो है मानसून का होता है, इसीलिए यहाँ की जलवायु को मानसून, मानसूनी जलवायु कहा जाता है। कैसी? तो उष्णकटिबंधीय। हमारा जो क्षेत्र है वह उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में आता है, तो उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु। क्षेत्र के हिसाब से भारत की सबसे बड़ी लोकसभा कौन सी है? अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख, बाड़मेर या फिर कच्छ। यानी किस लोकसभा क्षेत्र का जो क्षेत्रफल है वह सबसे अधिक है? तो सही आंसर होगा लद्दाख लोकसभा क्षेत्र का जो क्षेत्रफल है वह सबसे अधिक।
तो आज भर के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो के साथ अगले दिन। जय हिंद।